नमस्कार, Sheela ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं मलाई से देखिए मक्खन निकालने का वीडियो लेकर आई हूँ और झटपट बनके तैयार हो जाता है गाइस, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। पहले घंटों लगता था मक्खन निकालने में, लेकिन अब ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए मैं हैंड ब्लेंडर की सहायता से निकाल रही हूँ इसे। ये देखिए, तो थोड़ा सा आप इसमें नॉर्मल पानी डाल दीजिए मलाई में, तो जल्दी निकल आता है। एक गिलास मैंने पानी डाल दिया था और बड़ा बर्तन ही लीजिएगा ताकि छिटक के बाहर ना आए। ये देखिए हैंड ब्लेंडर की सहायता से मैं इसे निकाल रही हूँ और देखिए मेरे हाथों में भी नहीं लग रहा है। और देखिए हमारा मक्खन कितना जल्दी निकल के तैयार हो गया, आप देख सकते हैं वीडियो में। ये देखिए, और बहुत अच्छी तरीके से निकलता है गाइस, ज़रा से भी इसमें मलाई में मक्खन नहीं रह जाता है। देखिए सब इकट्ठा हो गया है। ये देखिए, तो आप भी इस तरह से आप मलाई से मक्खन निकाल सकते हैं। देखिए कितना सारा मक्खन निकला है, आप खुद देख सकते हैं। तो पंद्रह दिन की मलाई थी और भैंस का दूध की मलाई है। ये देखिए, तो इसे मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ, गैस ऑन कर दी हूँ, इसका मैं घी बनाऊँगी। ये देखिए कितना सारा मक्खन निकला है और दूध में देखिए आप देख सकते हैं ज़रा से भी मक्खन नहीं रह गया है, सब बाहर आ गया है। तो हैंड ब्लेंडर की सहायता से गाइस आप निकाल सकते हैं, बहुत जल्दी निकल जाएगा। ये देखिए, तो मुझे तो ज़्यादा आलस नहीं आता, पहले मुझे बहुत आलस आता था घी निकालने के लिए, लेकिन मुझे बिल्कुल भी आलस नहीं आता है। बस मैं थोड़ा सा फ्रिज से निकालती हूँ, पंद्रह मिनट के लिए बाहर रख देती हूँ, उसके बाद मैं बना लेती हूँ और झटपट बन के तैयार भी हो जाता है। तो देखिए ये है हमारा फिलिप्स का हैंड ब्लेंडर। ये देखिए, तो इससे मैं बहुत तरह की चीज़ें बनाती हूँ गाइस, बहुत तरह की चीज़ें। ये मेरे बहुत काम का है। ये देखिए, इसे मैं टमाटर की प्यूरी भी बना लेती हूँ, जूस भी बना लेती हूँ, घी भी निकाल लेती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा हैंड ब्लेंडर है, तो आप भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए घी भी हमारा बन के तैयार हो गया है। और इसे थोड़ा सा ना आप लगातार चलाते रहिएगा, क्योंकि घी है थोड़ा सा कढ़ाई में चिपकने लगता है। ये देखिए, तो आप ऐसे चलाते रहेंगे ना तो आपकी कढ़ाई बिल्कुल साफ रहेगी, ज़रा से भी नहीं चिपकेगा। ये देखिए घी हमारा बनके तैयार है। अब इसे मैं ठंडा होने के बाद जार में भर के रख दूँगी। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for watching, bye. अपना ध्यान रखिएगा।